प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे फरवरी सात को स्टॉक मार्केट में क्या हुआ, क्या कोहराम मच गया एकदम ऑल ऑफ सडन, जहाँ रिकवरी लग रही थी कि चलेगी ऊपर, एकदम यू टर्न आ गया मार्केट में। बियर्स फिर से आ चुके हैं मार्केट में, लाठी लेकर भालू आया छम छम छम। अब कितना दम है इस लाठी में, ये तो समय ही बताएगा। आइए देखें फरवरी आठ को आपको क्या करना चाहिए। Nifty fifty stock of the nation का एनालिसिस करके बताते हैं। सबसे पहला कारण आज की गिरावट का एल एंड टी। देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर पे जहाँ बजट ने बहुत ही ज्यादा फंडिंग का अरेंजमेंट कराया था, आज एफ आई आई ने यहाँ पर इसमें कमर तोड़ दी है। L and T one of the top three losers है यहाँ पर। अगर आज की बात करें तो देखिए टाटा कंज्यूमर के बाद सेकंड नंबर पर यही आ रहा है, तीन दशमलव पांच प्रतिशत की गिरावट आई है एल एंड टी में। ये अच्छी बात नहीं है। सुबह से ही Nifty ने एक बार तो मॉर्निंग में अप टिक दिखाया था, ग्रीन में आया, उसके बाद कंसिस्टेंटली नीचे की तरफ को ड्रिफ्ट डाउन होता रहा। यहां पर कुछ जो सपोर्ट मिली है वो ओएनजीसी और टाटा स्टील से मिली है, जिसने एक दशमलव तीन प्रतिशत और दशमलव सात चार प्रतिशत का पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया है। बाकी सब जगह पर एकदम कोहरा मचा हुआ है। बयालीस स्टॉक नीचे गिरे हुए हैं, सिर्फ आठ स्टॉक ही एडवांस हो पाए थे आज। तो आज ब्रॉडर विड्थ जो है बहुत ही ज्यादा नेगेटिव देखी जाएगी। आईटी फिर से गिरना शुरू हो गया है। पहला इंडिकेशन यहाँ पर आईटी ने ही दिया था जब पिछला करेक्शन आया था कि एफआईआई यहाँ से माल निकाल रहे हैं। आज अगर आईटी के स्टॉक देखे जाएँ तो देखिए दोस्तों, कोई भी नाम लीजिए सब रेड में बंद हुए हैं। टीसीएस तीन हजार चार सात सौ इक्यासी पर बंद हुआ है, एक प्रतिशत गिरा है। इंफोसिस डेढ़ प्रतिशत गिरा है, सत्रह सौ पंद्रह। विप्रो ढाई प्रतिशत गिरा है, पांच सौ सत्तावन के लेवल पर बंद हुआ है। एचसीएल टेक वहीं पर, ये भी दशमलव पांच प्रतिशत गिरा है, ग्यारह सौ सत्तावन के आसपास। तो सब आईटी स्टॉक तकड़े गिरे हैं, इसका मतलब एफआईआई इसमें से अपनी पोजीशन हटा रहे हैं। बैंकिंग सेक्टर ने भी नेगेटिव व्यू कंटिन्यू मेंटेन रखा है। अगर आज बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स देखें तो देखिए एचडीएफसी ट्विंस ने तो कोहराम मचा दिया, तीन दशमलव छह प्रतिशत गिरा है। सुबह से ही तकड़ी गिरावट थी एचडीएफसी में, और जब एचडीएफसी गिरता है सेंसेक्स को कोई नहीं बचा सकता है। इसके अलावा अगर देखें तो आईसीआईसीआई बैंक भी काफी तकड़ी गिरावट, वही पैटर्न। कोटक बैंक तीन प्रतिशत, वही पैटर्न। इंडसइंड बैंक वही सिमिलर पैटर्न। तो सब जगह पर सुबह से ही एक स्ट्रेट लाइन में किसी ने कहीं भी किसी को भी शॉर्ट किया होगा उसको फायदा मिला ही मिला होगा, ये बात आप समझिए। तो आज बैंकिंग सेक्टर ने भी काफी नेगेटिव व्यू बना के रखा हुआ था यहां पर।
चौथा कारण बात करें, देखिए इन्फ्लेशन फिर से आने लगा है। यूएस का डाटा तो ऑलरेडी आ चुका था। कल ओवर द वीकेंड हम अपने कलीग यूके जो एम्प्लॉय हैं उनसे बात कर रहे थे, तो उन्होंने बताया है कि यूके में इन्फ्लेशन अभी पीक पर नहीं आया है। वहां पे एक टेस्को की चेन होती है, उनके ओनर ने बताए हैं कि एक पब्लिक स्टेटमेंट दिया है जो बोला गया है कि इन्फ्लेशन शायद स्प्रिंग तक और पांच प्रतिशत ज्यादा बढ़ेगा। जनरली डेवलप कंट्रीज में इन्फ्लेशन इतना ज्यादा नहीं बढ़ता है, पर अगर आप बोले एक क्वार्टर में ही पांच परसेंट का इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो यहां पर इन्फ्लेशन की वजह से थोड़ा सा चैलेंज आ सकता है, जिसकी वजह से फेड थोड़ा एग्रेसिव मोमेंटम रखेंगे अपना इंटरेस्ट को कम करने के लिए। और यही कारण है, देखिए फ्राइडे के दिन थोड़ा सा प्रेशर रहा था। अगर डाउ जोन्स को देखें पैंतीस सौ, पैंतीस हजार पांच सौ के आसपास हाई बनाया, फिर चौंतीस हजार नौ सौ, छह सौ पॉइंट गिर चुका है यहां पर डाउ जोन्स फ्राइडे से लेकर अब तक। जेरोम पावेल जी ने क्लियर कर दिया है फेड चेयरमैन ने कि इंटरेस्ट रेट क्योंकि बढ़ाना पड़ेगा, अब इनको इन्फ्लेशन कंफर्टेबल लेवल पर नहीं है, इसलिए ये यहां से अब स्टॉक मार्केट से पैसा थोड़ा सा निकलने की शुरुआत हो रही है। वहीं जहां पर हमारे फाइनेंस मिनिस्टर श्री निर्मला सीतारमण जी ने बताया है कि अच्छा स्पेंडिंग करेंगे, कैपेक्स लगाएंगे, बट ये सारी बातें अगर एफआईआई यहाँ पर पैसा निकालना शुरू करें तो ज़्यादा मदद नहीं मिल पाएगी। आज डीआईए ने भी जबरदस्त बिकवाली की है, जहां एफआईआई भी बिकवाली कर रहे हैं। Nifty क्या यहां से ऊपर जाएगा, क्या नीचे जाएगा? फरवरी सेवन्थ का एनालिसिस कर रहे हैं आपके लिए। अगर नीचे गिरेगा तो क्या होंगे सपोर्ट? दो मेन सपोर्ट रह गए हैं अब यहां पर। और अगर ऊपर जाएगा तो कहां तक हो सकता है रेजिस्टेंस अभी शॉर्ट टर्म के लिए Nifty के फ्यूचर एंड ऑप्शन में। आइए चलकर देखते हैं। रुपए की वैल्यू कल चौहत्तर रुपए सत्तर पैसे के आसपास थी, आज चौहत्तर रुपए अड़सठ पैसे के आसपास है। दो पैसे का फर्क है, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है यहाँ पर रुपए के रेफरेंस में। एफआईआई जब बिकवाली शुरू करते हैं तो सारे सपोर्ट बेच कर तोड़कर निकल जाते हैं बाहर। यहाँ पर अगर हम बात करें, एफआईआई ने आज सात फरवरी को, देखिए दोस्तों सात फरवरी का डाटा आ चुका है, एक हजार एक सौ करोड़ की सेलिंग की है और वहीं डीआई ने एक हजार तीन सौ करोड़ की सेलिंग की है। तो दोनों ने मिलकर यहाँ पर करीब करीब ढाई हजार करोड़ की सेलिंग की है, जो कि एक अच्छा मोमेंटम पॉइंट नहीं है। अगर डीआई और एफआई दोनों बेचने लगे माल को तो पब्लिक कहां तक संभालेगी? पब्लिक के पास इतना पैसा नहीं होता है कि मार्केट को संभाल सके। Weak hands might get squeeze, जैसा हमने आपको कई वीडियो से लगातार बोल रहे हैं। अभी लॉन्ग रहने का टाइम नहीं है, थोड़ा पैसा निकाल लीजिए मार्केट से, इंश्योरेंस कीजिए अपने का। हमने अपने पोर्टफोलियो का सिक्सटी डे चैलेंज लगाया था, साठ दिन में दो लाख रुपए कमाने हैं। और देखिए दोस्तों अभी आधा टाइम हुआ है, एक लाख से ज्यादा का प्रॉफिट आ चुका है, फिफ्टी परसेंट टारगेट अचीव। और आज का अगर बताएं तो आज Nifty में सैंतीस हजार रुपए का प्रॉफिट मिला है यहां पर।
एसजीएक्स NIFTY अभी और गिरावट दिखा रही है, 17,236 के आसपास चल रही है एसजीएक्स NIFTY. टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं NIFTY के चार्ट्स पर क्या बोल रहे हैं। तो आज अगर हम NIFTY का इंट्राडे का चार्ट देखें, देखिए यहां पर दोस्तों, आज इंट्राडे चार्ट पर इसने ये मेन सपोर्ट तोड़ा था। यहां पर करीब करीब डेढ़ बजे के आसपास ये सपोर्ट टूटा है 17250 के आसपास, 17,250 का सपोर्ट था। अब ये टूटने की वजह से यहां से अब ये रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा, इस बात को समझिएगा। जो पहले सपोर्ट हुआ करता था अब वो रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा। तो ये जो सपोर्ट है अब हम इसको यहां से हटाकर 17,000 पर सपोर्ट ले आते हैं, यही एक मेन सपोर्ट रह जाएगा। इस सपोर्ट को डिलीट करते थे, नीचे वाला जो पार्शियल सपोर्ट था, अब ये मेजर सपोर्ट 17,000 पर आके रहेगा। और जो पहले रेजिस्टेंस था, अब जो पहले सपोर्ट था 17,250 का, अब वो रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा। इसको अपने चार्ट पर एडजस्ट कर लीजिए फौरन, ताकि कल को अगर आपको ट्रेड पोजीशन मिले तो उसके अकॉर्डिंगली आप काम करें। एक बार 17,000 टूटा तो शायद ये 16,600 तक जाएगा दोस्तों, थोड़ा सावधान रहिए, यहां पर थोड़ा चैलेंज बन सकता है अभी मार्केट में। सुपर ट्रेंड ने अभी भी इसको सेल सिग्नल बनाया हुआ है, तो वो देख सकते हैं आप। सुपर ट्रेंड का वैल्यू यहां पर अभी भी सेल 71797 के आसपास सेल चल रहा है। देखिए सपोर्ट शिफ्ट कर दिया हमने अपने चार्ट पर, आप अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा इसको। और अगर हम बात करें यहां पर इसका जो दोनों रीजन हमने आपको बताए थे कि इसके नीचे अगर आज काम करेगा, अगर वीकली चार्ट पर देखें तो ये एक एम पैटर्न बन रहा है, समझने की कोशिश कीजिएगा इसको। देखिए यहां से एम की लेफ्ट लेग, एम की सेंटर लेफ्ट लेग, एम की राइट लेग और एम की एक्सट्रीम राइट लेग। अगर एक बार इसने 16,400 का लेवल तोड़ा तो हम शायद यहां पर बियर फेज में आ जाएंगे। जो बुल्स की लास्ट सपोर्ट बची रहेगी वो रहेगी 16,400 रुपए की। तो इस चार्ट पर इसको तो बहुत जरूर मान माप करके रखिएगा, ये मेक और ब्रेक होगा स्टॉक मार्केट के रेफरेंस में, तो थोड़ा सावधानी से काम कीजिएगा आप। Option chain analysis देखते हैं, चलिए जरा आज का ऑप्शन चेन क्या बता रहा है। देखिए आज आपको पता ही होगा मुंबई में छुट्टी थी आज, पर स्टॉक मार्केट खुला हुआ था, उसकी वजह से यहां पर थोड़े इनके सिस्टम पूरी अच्छी तरह नहीं चल रहे हैं। तो जो इसकी कॉल पुट का इन इन द मनी और आउट ऑफ द मनी होता है वो थोड़ा सा डिसबैलेंस है, बट ऑप्शन चेन का डाटा सही है। तो यहां पर देखेंगे अभी के लिए एक शॉर्ट टर्म का जो सपोर्ट बना हुआ था 17,300 वो आज ब्रेक हो गया है। यहां पर ऑप्शन चेन के डाटा के माध्यम से 70,000 ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं अगेंस्ट, जहां पर पुट में 31,000 के ओपन इंटरेस्ट है। तो अब ये यहां पर इससे नीचे जाएगा, उम्मीद ये लग रही है। नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट होगा, 17,000 का सपोर्ट है, जहां पर 79,000 के ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं, अगेंस्ट में महज 6,000 के ओपन इंटरेस्ट है। तो अब उम्मीद लगेगी कि यहां पर 17,300 से 17,700 की रेंज बाउंड काम होगा। इंटरेस्टिंग ये होगा कल डाउ जोन्स कैसा करेगा यहाँ पर यूएस में मार्केट में काम। अगर Dow Jones industrial average US का भी जुकाम हो गया तो इंडिया में बुखार होना लाजमी है दोस्तों, दवाइयां जरूर लेके रखिएगा, मेडिसिन अपनी। यहां पर हम बात कर रहे हैं किस तरह से इंश्योरेंस ले सकते हैं। फ्यूचर एंड ऑप्शन को आप शॉर्ट कर सकते हैं, जिसके चलते हुए आपको थोड़ा सा इंश्योरेंस पोर्टफोलियो मिलता है। Margin calls might get triggered, क्योंकि जो लोग अभी भी लॉन्ग थे शुरू में उन्होंने पोजीशन कवर नहीं करी होगी। What are the smart players doing, जैसे हमने बताया, they have already taken out the money and they are probably short in the market. International market में भी नेगेटिव है, कोरोना केसेस अभी भी बढ़ रहे हैं, न्यूट्रल जोन है NIFTY का, तो अगर गिरने लगा तो ये फर्दर गिरावट आएगी इसमें। शॉर्ट टर्म के क्या है बाइंग लेवल और शॉर्ट टर्म के क्या होंगे टारगेट, आप चाहें तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं, और अगर आपको हमारी पेड मेंबरशिप चाहिए तो उसके लिए NIFTY फ्यूचर एंड ऑप्शन की पेड मेंबरशिप एडवांस लेवल पर अवेलेबल है। Please consult your financial adviser, और अगर हमारे साथ ट्रेनिंग कोर्स करने तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय।